सीजन की शुरुआत यंग जून नामी एक लड़के से होती है। यंग जून को अपनी हर चीज परफेक्ट चाहिए क्योंकि वो खुद को एक परफेक्ट इंसान समझता है और उसके हिसाब से उस जैसा हैंडसम, प्यारा और ज़हीन इंसान दुनिया में कोई और हो ही नहीं सकता। वो बहुत अमीर है तो इसीलिए उसे लगता है वही सबसे अट्रैक्टिव इंसान है। पूरी दुनिया में से उसको सबसे ज्यादा उसकी secretary किम जानती है और वही उसका हर काम बहुत अच्छे से करती है क्योंकि उसे पता है कि उसका सेल्फ ऑब्सेस्ड बॉस किसी की गलती को माफ नहीं करता। यंग जून की कंपनी में एक मीटिंग होती है, लेकिन वहाँ बैठा सब स्टाफ यंग जून की वजह से बहुत डर के बैठा होता है। जैसे ही यंग जून वहाँ से जाता है फिर ही सब सुकून का सांस लेते हैं। सीन्स अब एक पार्टी की तरफ शिफ्ट होते हैं। यंग जून एक पार्टी पर जाता है और साथ ही secretary किम भी उसके साथ होती है। पार्टी पे सब लड़कियां यंग जून की अच्छी पर्सनालिटी की वजह से उस पर फिदा हो रही होती हैं, लेकिन यंग जून किसी लड़की की तरफ नहीं देखता बल्कि वो खुद को ही शीशे में देखता रहता है। यंग जून किम से पूछता है कि वो कैसा लग रहा है। किम कहती है, बॉस आप बिल्कुल परफेक्ट लग रहे हैं। ये सुन के यंग जून को सुकून होता है क्योंकि वो हर वक्त परफेक्ट दिखना चाहता है। पार्टी खत्म होने के बाद रास्ते में यंग जून और किम बातें करते हैं। फिर अचानक से किम कहती है, अब आपको कोई और secretary ढूंढ लेनी चाहिए क्योंकि मैं रिजाइन दे रही हूँ। ये सुन के यंग जून हैरान रह जाता है और उससे रिजाइन देने की वजह पूछता है, लेकिन किम कहती है कि वो अपनी कुछ पर्सनल वजह से ये जॉब छोड़ रही है। यंग जून ये सुन के बहुत परेशान होता है कि वो अब क्या करे और इसीलिए वो अपने दोस्त के पास जाता है। उसका दोस्त पूछता है, कहीं तुमने कभी किम को हर्ट तो नहीं किया? वो कहता है, पार्टी में मैंने होस्ट लड़की को फ्लावर्स दिए थे और तब मैंने उसकी आंखों में आंसू भी देखे थे। अब ये सोच के यंग जून को ये लगता है कि किम उसे पसंद करती है और अपनी फीलिंग्स को छुपाने के लिए रिजाइन दे रही है। दूसरी तरफ किम की बहन किम से कहती है, मुझे लगता है यंग जून तुम्हें पसंद करता है क्योंकि तुम्हारे अलावा वो किसी और लड़की से बात नहीं करता। इस पर किम हंसती है और कहती है कि यंग जून को सिर्फ खुद से प्यार है, वो किसी और से प्यार कर ही नहीं सकता। यंग जून किम से मिलने को कहता है और उसे फूल देता है, लेकिन किम को फूलों से एलर्जी है, इसीलिए उसकी हालत खराब हो जाती है और यंग जून को लगता है मैंने उसे फूल दिए हैं, इसीलिए वो अपने जज्बात कंट्रोल नहीं कर सकी। अब यंग जून किम से दोबारा रिजाइन करने की वजह पूछता है। किम कहती है वो अब अपनी लाइफ को अपने हिसाब से गुजारना चाहती है, किसी की secretary बन के नहीं। ये सोच के यंग जून हैरान रह जाता है और सारी रात उसे नींद नहीं आती। सुबह वो देखता है कि उसके फेस पे पिंपल निकल आया है। यंग जून को बहुत गुस्सा आ रहा होता है। वो जो कि एक परफेक्ट इंसान था, अब वो अपना ख्याल नहीं रख पा रहा है। उसके बाद दिखाया जाता है कि यंग जून किम को कहता है कि वो उससे शादी करने को तैयार है, इसीलिए अब उसे ये जॉब छोड़ने की जरूरत नहीं है। किम हैरान होके उसे स्मेल करने लगती है कि बॉस को क्या हो गया है और चली जाती है। वो ये पार्क को बताता है। पार्क उसे कहता है कि अब वो तुमसे शादी करना नहीं चाहती, पर सेल्फ ऑब्सेस्ड यंग जून हंसता है और कहता है कि इस दुनिया में क्या कोई ऐसा होगा जो मुझे रिजेक्ट करे। पार्क यंग जून से पूछता है कि आखिर तुम उसके जाने से इतना परेशान क्यों हो। वो उसे कहता है कि किम को मेरे पर वो सूट पसंद है जो टेलर मेरे लिए सीता है और उसे फैक्ट्री पर बनने वाले कपड़े मेरे पर नहीं पसंद। पार्क इस बात पर हैरान होकर दिल में ही हंसता है, सोचता है कि अब इस इंसान के लिए इंसान और कपड़े बराबर हो गए हैं। अगले दिन किम न्यू secretary जिया को ट्रेनिंग देती है ऑफिस में और उसे सबसे मिलवाती है और वो बहुत खुश नजर आ रही होती है। यंग जून उसे देख के बहुत गुस्से में आ जाता है कि ये इतनी खुश क्यों है मुझे परेशान करके। फिर दिखाया जाता है कि यंग जून पहली बार अपने दोस्त पार्क को किसी महंगे होटल में लाया है। वो उससे फिर किम की बात करता है। पार्क उसे कहता है कि तुम्हें किम को पहले डेट करना चाहिए। फिर ऑफिस में सब नाइट पार्टी डिनर का प्लान करते हैं। यंग जून ये सब सुन लेता है। जहाँ वो डिनर कर रहे होते हैं वो वहाँ आ जाता है। सब उसे देखकर हैरान और चुप हो जाते हैं। अब वो हर चीज में नुक्स निकालने लग जाता है कि तुम लोग ऐसी जगह पर खाना कैसे खा सकते हो। उसके बाद उसके कहने पर सब महंगे होटल आते हैं। वहाँ मिस वोंग ज्यादा ड्रिंक करके यंग जून पर चिल्लाती हैं क्योंकि उसने उसे कभी secretary बनने का मौका नहीं दिया। उसके बाद वो किम को छोड़ने उसके घर जाता है। उसे कहता है कि तुमने देखा है कि मैं सबके साथ कैसा पोलाइट और अच्छा रहता हूँ। आज के बाद तुम्हारा हर दिन ऐसे ही अच्छा होगा क्योंकि अब से मैं तुम्हें डेट करूँगा। वो हैरान होकर उसे मना कर देती है और अंदर चली जाती है। वो ना सुनकर वहीं खड़े उसे मैसेज करता है, लड़ता है। एंड में किम उसे कहती है आप सेल्फिश और इनकंसिडरेट मैन हो। रात को वो डरावना ख्वाब देखता है और अगली सुबह किम को कहता है मैं ऐसा ही हूँ, तुमने सही कहा था, अब तुम्हें रुकने की जरूरत नहीं है। जिया को ट्रेनिंग दो और चली जाओ। और फिर अपने काम में पहले की तरह बिजी हो जाता है। फिर बाद में किम को डिनर के दौरान उसकी फ्रेंड्स उसे उसके साथ ब्लाइंड डेट का कहती हैं। वहाँ यंग जून उससे एक सर्वे चोरी छुपे वेटर से फिलअप करवाता है उसके ख्यालात जानने के लिए। उसके बाद पार्क उसे एक अम्यूजमेंट पार्क में बुलाता है। वो उसका इंतजार कर रही होती है पर आगे से यंग जून को आता देखती है। वो फिर उसके साथ एक झूले पर राइड लेता है जिससे वो बहुत डर जाती है और कहती है अब मुझे नहीं लेनी दोबारा राइड। उसके बाद वो उससे पूछता है कि उसे क्या करना पसंद है। फिर वो मैरी गो राउंड नाम का झूला सात बार लेती है। वो बहुत खुश होती है। यंग जून उसे देखता रहता है। उसके बाद वो उसे दूसरी जगह ले जाकर फायरवर्क्स दिखाता है। फिर वो दोनों ऐसे ही एक दूसरे को देखते हैं कि अगर थोड़ी देर और देखते तो दोनों में किस हो जाती। फिर वो उसे घर छोड़ने जाता है तो उसे पता लगता है कि वो वो सब कर रहा है जो उसने सर्वे में फिल करवाया है। उसके बाद उसे वो उसका मनपसंद टेडी भी देता है। वो कहती है मैं इससे इम्प्रेस नहीं होंगी। वो ये कहकर जाने लगती है कि वो उसे रोक कर कहता है कि अभी तुम्हारी लास्ट विश अपने बॉयफ्रेंड को किस करने की रह गई है।
ये कहकर वो उसे किस करने लगता है, पर वो उसे इंटरप्ट करके चली जाती है और अगले दिन उसकी फ्रेंड्स उसे ब्लाइंड डेट पर भेजती हैं, जो कि यंगजून को पता लग जाता है। वो उसे देखने जाता है तो वो उस आदमी की टाई बना रही होती है। वो उसे किसी और के साथ देखकर चिल्लाने लग जाता है। वो बहुत हैरान होती है इस बिहेवियर पर। उसके बाद सीन चेंज होता है और दिखाया जाता है कि जिया उसे बता रही है कि फेमस राइटर जो किम को बहुत पसंद है, जिसका नाम मॉफिस राइडर है, जो कि यंगजून का बड़ा भाई भी है, जिसका असल नाम ली सियोंजोंग है, जो अभी अभी कोरिया में लैंड हुआ है, आ रहा है। उसके बाद यंगजून ग्रुप के एनुअल गेम इवेंट में जब किम किसी एम्प्लॉय के बहुत करीब आती है तो वो यंगजून को बहुत बुरा लगता है। वो गुस्से में जाता है, उसे चोट भी लग जाती है। किम उसका ध्यान रखने के लिए उसके घर होती है। उसके साथ तभी वो उसके पाँव पर पुरानी चोटों का गहरा निशान देख लेती है। वो उसे कहती है कि तुम्हें कोई मसला नहीं, कोई तुम्हारे करीब आए ठीक है, मैं भी आकर देखता हूँ कि तुम फिर क्या कहती हो। वो इस सब में उसके ऊपर गिर जाती है। जल्दी जल्दी में दोनों एक दूसरे को बहुत देर तक देखते हैं। उसके बाद वो सो जाता है। किम देखती है वो परेशान है, जैसे वो कोई डरावना ख्वाब देख रहा हो। वो उसे उठा देती है। वो उसे कहता है कि आज मेरे घर रुक जाओ। फिर उसे फोन आता है कि उसके बड़े भाई का, लेकिन किम को नहीं पता कि फोन पर उसका बड़ा भाई है, तो वो उसे कहता है कि अब रुकने की जरूरत नहीं, चली जाओ। उसके बाद हम यंग जून को उसके बड़े भाई के पास देखते हैं। वो उसे कहता है कि मैं तुम्हें माफ करने आया हूँ। दोनों में बहस होती है तो यंग जून चला जाता है। फिर अगले दिन ऑफिस में किम उसे कहती है कि क्यों ना हम मॉर्फिस जैसे फेमस राइटर को अपनी लाइब्रेरी ओपनिंग में बुलाएं। वो बात उसे पसंद नहीं आती। वो मॉर्फिस को अपने नाम से ईमेल कर देती है इनविटेशन का। यंग जून की मॉम के कहने पर वो अपने घर जाता है डिनर पर, ताकि दोनों भाइयों में सुलह हो सके, पर वहाँ उनमें लड़ाई हो जाती है। उसका बड़ा भाई उसे पंच कर देता है। उसके बाद वो किम के घर जाता है। वो उसका ख्याल रखती है, उसे खाना खिलाती है। फिर वो जाते जाते उसकी तारीफ करता है खाने की। वो सुनकर हैरान हो जाती है क्योंकि वो अपने अलावा किसी की तारीफ नहीं करता था। अगले दिन सुबह वो खुद किम को लेने आता है और उसे स्पेशल ब्रेकफास्ट भी देता है और आज उसका बिहेवियर ऑफिस में भी बहुत अच्छा होता है सबके साथ ही। उसके बाद दिखाया जाता है कि ली सियोनजोंग किम से मिलने आता है। उसकी ईमेल पढ़कर वो उससे मिलकर बहुत खुश होती है। वहाँ यंग जून ये सोच रहा होता है कि किम किसी और को अच्छा समझ के डेट ना करना शुरू कर दे, इसीलिए वो डिसाइड करता है कि वो उसे अपने दिल की बात कह देगा। वो एक ऑर्डिनरी होटल सिलेक्ट करके किम को बुलाता है। वहाँ किम तैयार होकर जा रही होती है कि मॉर्फिस की कॉल आती है। वो उसे मिलने को कहता है। वो उसे बताती है कि वो कहीं जा रही है। वो कहता है कि मैं भी वहीं जा रहा हूँ और दस मिनट के लिए मिलना चाहता हूँ। वहाँ यंगजून दोनों को होटल के बाहर देखकर गुस्से में किम का हाथ पकड़कर उसे अंदर ले आता है। किम को ये पसंद नहीं आता और वो वहाँ से चली जाती है। वो उसके अपने बड़े भाई के पास जाता है और उसे किम से दूर रहने को कहता है। अगले दिन किम उससे नाराजगी में कहती है कि अब आप अपनी लाइंस क्रॉस नहीं करेंगे। तो इतने में किम को ऑफिस से पता चलता है कि मॉर्फिस ही यंग जून का बड़ा भाई है। वो सोचती है कि अब जरूर कोई न कोई बात है। यंग जून कल के लिए किम से सॉरी करता है। फिर वो दोनों ठीक हो जाते हैं। रात को वो दोनों साथ में ऑफिस वर्क कर रहे होते हैं। वो दोनों एक दूसरे को देखना शुरू हो जाते हैं और देखते ही रहते हैं। वो किम को उठाकर कहता है कि आज तुमने मुझे कहा था, पर अब मैं अपनी लाइंस क्रॉस करना चाहता हूँ। वो उसे किस करने लगता है, पर ऐसे करने के बजाय वो उसकी चेयर को जोर से धक्का दे देता है। किम इस बात पर बहुत गुस्सा होती है कि ऐसे मौके पर कोई ऐसा कैसे कर सकता है। वो उसे कहती है, मैं तो भूल ही गई थी कि आप वही यंग जून हो। वो उसे कहती है कि अब मैं कल से ऑफिस नहीं आऊंगी, मैं कल ऑफ लूंगी। अगले दिन मॉर्फिस यंग जून से मिलने ऑफिस आता है, पर वो उसे देखकर खुश नहीं होता। वो उसके बाद किम से मिलने उसके पास जाता है और उसे कहता है कि उसने भी ऑफ लिया है और मैं तुम्हारे साथ हैंग आउट करूंगा। आज वो उसे मना कर देती है कि मैं बिजी हूँ, पर वो उसे अपनी बातों से मना लेता है। किम उसे आज एक ऑर्डिनरी मैन की तरह दिन गुजारने को कहती है। वो दोनों सारा दिन साथ रहते हैं। किम उसे इस तरह काफी तंग करके बदला लेती है क्योंकि यंग को ऐसे लाइफ की आदत नहीं है। उसके बाद किम को पता चलता है कि यंग जून ही वो आदमी है जिसको वो बचपन से ढूंढ रही है। बाद में उसे पता लगता है कि वो लड़का यंग नहीं, उसका बड़ा भाई मॉर्फिस था, जिसके साथ उसे एक घर में किडनैप करके रखा गया था जब वो पाँच साल की थी। अगले सीन में किम और यंग जून रात को अकेले वॉक कर रहे होते हैं। वो उसे पूछ लेती है उसने उस दिन किस करते हुए ऐसे क्यों किया। वो उससे कहता है कि जब वो अपनी आंखें बंद करता है तो उसे एक गोस्ट नजर आता है, इसलिए वो परेशान हो जाता है। यहाँ अब पूरे ऑफिस में सब कोलीग्स को शक हो जाता है कि किम और उनके बॉस के दरमियान कुछ चल रहा है। यंग जून पार्क के साथ कुछ बारबेक्यू का सामान लेने जाता है और वो सामान लेकर उसे वहीं ही छोड़कर निकल जाता है। उसके बाद वो किम को घर पर डिनर के लिए इनवाइट करता है, पर सारा बारबेक्यू जला देता है। उसके बाद दोनों में कुछ बातें होती हैं। वो इतने करीब आ जाते हैं कि किस होने ही लगती है कि पार्क वहाँ गुस्से में जाता है क्योंकि उसने उसे वहाँ अकेला छोड़ दिया था और उनकी किस रह जाती है। लाइब्रेरी इवेंट पर ली सियोन जून किम को अपनी स्क्रिप्ट पढ़ने को कहता है। वो पढ़ ही रही होती है कि ली सियोन जून उसका हाथ पकड़ लेता है। यंग जून ये देख लेता है, उसे गुस्सा आता है और वो अपने भाई को लेक्चर ना देने की एडवाइस करता है। इवेंट पर भी उसे देखता रहता है। यंग जून को गुस्सा आता है, वो चले जाता है। किम उसके पीछे उसे मनाने जाती है। बातों बातों में वो कह देती है कि वो उसे लाइक करती है। वो उसे किस करने लगता है, पर फिर उस गोस्ट की वजह से रह जाता है। इस बार किम खुद आगे बढ़ती है और उसे किस करती है और फाइनली दोनों में किस हो जाती है। उसके बाद वो एक दूसरे को डेट करना शुरू कर देते हैं और दोनों की लव स्टोरी शुरू हो जाती है।
बहुत अरसे बाद किम के इजहार की वजह से वो सुकून की नींद सो पाता है। उसके बाद दिखाया जाता है कि Young-joon का भाई किम को इनवाइट करता है डिनर पर। वो सब Young-joon को बताती है और कहती है कि आज मैं उससे कह दूंगी कि मेरे दिल में उसके लिए कोई फीलिंग्स नहीं है। उसके बाद दिखाया जाता है वो दोनों एक रोमांटिक प्लेस पर जाते हैं, जहां किम को पता लगता है कि Young-joon ही वो छोटा बच्चा है जिसे वो बहुत अरसे से ढूंढ रही थी। उसके बाद हम देखते हैं कि किम Young-joon के घर कुछ काम कर रही होती है। रात को ऑफिस में उसकी बहन का फोन आता है कि उसे नहीं रुकना चाहिए अपने सेल्फिश बॉस के घर। वो उसे बहुत सुनाती है, वो रोने लग जाती है। Young-joon को ये सब बुरा लगता है। वो किम को समझाता है और कहता है वो उसके घर वालों को मना लेगा। इस पर किम का मूड ठीक हो जाता है। उसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि शो के दौरान सर्कस लेडी के एक्शन को देखकर किम को वो बचपन की किडनैपिंग लेडी याद आ जाती है जिसने उसे Young-joon के साथ एक छोटे से कमरे में बंद किया था और बाद में उसने Young-joon के सामने ही सुसाइड कर लिया था। इतनी सी उम्र में ये सब देखने का इफेक्ट उस पर आज तक है, इसीलिए वो अपने नाइटमेयर में डर जाता है। अगले सीन में Young-joon किम के घर अपना सामान लेकर रहने जाता है, पर उसे उसके छोटे से घर में बहुत मुश्किल पेश आती है। तो किम उसे कहती है कि मैं आपके साथ आपके घर चलती हूँ। वो वहाँ गेस्ट रूम में जाकर सो जाती है। Young-joon वहाँ उसके साथ आकर एक बेड पर लेट जाता है और उसे गाना सुनाने लग जाता है। नेक्स्ट डे ऑफिस में काम के बाद दिखाया जाता है कि रात को किम और वो अकेले घर में होते हैं। Young-joon उसके पास आता है, दोनों में रोमांस शुरू होने ही लगता है कि पार्क का फोन आ जाता है और उसके सारे प्लान पे पानी फिर जाता है। अगली सुबह Young-joon को ऑफिस के काम से कोरिया से बाहर जाना होता है, पर उसका किम को छोड़कर जाने का दिल नहीं होता। वो एक हफ्ते के टूर को एडवांस फ्लाइट पकड़कर दो दिन में ही खत्म करके किम से मिलने आ जाता है और वो बातों बातों में किम को कहता रहता है कि जो उस दिन हमारा रोमांस अधूरा रह गया था मैं वो करना चाहता हूँ। किम अभी इसके लिए तैयार नहीं होती। वो ये पार्क को बताता है। वो उसे कहता है शायद उसे ये नहीं पसंद। वहाँ किम मिस वोंग की ये बात सुनती है कि वो आज अपने बॉयफ्रेंड को डेट करेगी और रोमांस करेगी क्योंकि अब वो एडल्ट है, जो चाहे करे। उसे ये सुनकर किम को Young-joon का भी एहसास होता है। यहाँ Young-joon उसे बार बार फोर्स करने पर सॉरी करने आता है। रात को किम उसके घर जानबूझकर रुकती है और उस रात फाइनली दोनों में रोमांस हो ही जाता है। अगले दिन किम ऑफिस में अपने काम छोड़ जाने की बातें सुनती है कि अब उसके जाने का टाइम आ गया है, तो उसे याद आता है वो जॉब छोड़ने का फैसला कर चुकी है। वो सोच में होती है कि अब वो ये जॉब क्विट करना चाहती है या नहीं। रात को वॉक करते हुए Young-joon उससे पूछता है तो वो उसे कहती है कि अब वो जॉब नहीं छोड़ना चाहती है। वो उसे कहता है कि अगर तुम मेरी वजह से नहीं छोड़ रही तो ऐसा ना करो, जो तुम करना चाहती हो मुझे बताओ ताकि मैं तुम्हें उसमें सपोर्ट करूं। वो उसे कहती है कि मुझे समझ आ गया है कि मैं आपकी secretary का काम ही अच्छी तरह से कर सकती हूँ।
और अब मैं आपकी secretary ही बन के रहना चाहती हूँ। उसके बाद दिखाया जाता है कि किम के फादर यंगजून को कहते हैं कि अगर तुम मेरे बेटी से शादी करना चाहते हो तो उसे रोमांटिक अंदाज में प्रपोज करो। वो बहुत से आइडियाज मिस्टर पार्क से भी लेता है, पर सब में ही वो नुक्स निकाल कर रिजेक्ट कर देता है। एंड में फाइनली वो अपने बड़े भाई से बातों बातों में ये बात करता है, क्योंकि अब दोनों में इनकी मदर की वजह से सुलह हो गई है। वो उसे कहता है कि तुम किम को जितना जानते हो सोचो कि तुम्हें क्या करना चाहिए। वो घर जाता है और सोचता है। वो किम को घर इनवाइट करता है, पूरा घर सजाकर, और उसके आते ही उसको गाना सुनाता है और उसे बड़े रोमांटिक वे में रिंग देकर शादी के लिए प्रपोज करता है। अगले सीन में दिखाया जाता है कि दोनों की फैमिलीज आपस में मिलते हैं, साथ लंच करते हैं और दोनों के रिश्ते की बात फिक्स हो जाती है, क्योंकि अब सबको पता चल गया था। यंगजून किम के लिए वेडिंग ड्रेस सिलेक्ट करता है और उसे अपने साथ शॉपिंग पर ले जाता है और वो वहाँ भी ऑफिस कॉल्स में बिजी होती है। रात को किम ड्रेस ट्राई करने आती है, शॉप पर वो बंद हो जाती है। यंगजून जो कब से इंतजार कर रहा था अब उससे नाराज हो जाता है। अगले दिन वो उसके घर वही ड्रेस पहनकर आती है जो उसने सिलेक्ट की होती है और उसे मनाती है और वो मान जाता है और दोनों में फिर से किस भी हो जाती है। अब सब ठीक जा रहा होता है। किम ऑफिस के सब कोलीग्स को इनवाइट करती है अपनी शादी पर और शादी में बस एक दिन रह गया है। फाइनली अगले दिन किम और यंगजून तैयार होकर सबके सामने आने का वेट करते हैं। वो नर्वस होती है पर यंगजून उसे समझाता है। यहाँ इस तरह एक सेल्फ ऑब्सेस्ड लड़का एक लड़की के प्यार में पड़कर बिल्कुल ही चेंज हो जाता है और यूं इनकी कहानी जो नौ साल पहले शुरू हुई थी, जिसमें बहुत से ट्विस्ट आए, एक प्यार भरे एंड में आकर खत्म होती है। Thank you for watching.